दोस्तों नमस्कार शरकेलाज बिसकर्मा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ हम बात कर रहे हैं विशेशन की और विशेशन को दो भागों में बाटा गया है उसी में हम देखे कि मूल आधार पर जो है तो वो चार प्रकार से मूल आधार पर बाटा गया था और दूसरा हम देखते हैं इसका भाग स्थान के आधार पर इस्थान के आधार पर जो है यह है विशेशन है इसे दो भागों में बाटा गया है शमान विशेशन और विधिय विशेशन यह हम आज आपको समझाने जा रहे हैं दोस्तों अगर आप पहली बार हमारी चैनल प पहुंचाएं विशेशन बहुत ही महत्पूर्ण टॉपिक होता है किसी वस्तु की विशेशता बताने वाले शब्दों को हम विशेशन कहते हैं अर्थात विशेश शब्द जो है वह शंग्या वह सर्वनाम सब्दों के इस्थान पर प्रयोग हम यहाँ पर करते हैं विशेश कहते हैं विशेश इसलिए कहा गया है क्योंकि वह संग्या और शर्वनाम सब्दों की विशेशता हमें बता रहे हैं हम यहाँ पर बात कर रहे हैं शामान विशेशन की और शामान विशेशन में इस्थान के आधार पर जो शामान विशेशन है इसका प्रयोग विशे विशेष के पहले होता है जो विशेष है के पहले इसका प्रयोग होता है तो वहां पर शामान विशेष ऑन होता है के विशेष किसे कहींगे एक शंग्या शरुणाम शब्द जो है वो विशेश के बदले प्रयोग किये जाते हैं विशेश के लिए प्रयोग किये जाते हैं जैसे यहाँ पर विशेश गाय जो है वह है क्या है एक शंग्या शब्द है अर्थात यह है विशेश है और इस विशेश के पहले हमने प्रयोग किया कौन सी उसकी विशेशता बताने वाले असाब्द जो है वह काली है अर्था जो काली गाय है वह कैसी है बहुत सुंदर है तो जो किसकी विशेशता बताई आ रही है गाय की तो इसलिए यहां पर शामान विशेशन होगा क्योंकि शामान विशेशन में विशेश के पहले विशेशन का प्रयोग किया जा इसका प्रयोग विशेश के बाद में किया जाता है, जो विशेश होगा उसके बाद में इसका प्रयोग किया जाएगा, वाक्य में जहां पर ही ऐसा कि विशेश जो है उस शब्द के बाद में विशेशन सब्द का प्रयोग किया जाएगा, विशेशन सब्द जैसे बहुत यह पे भी हमने देखा था काली यह विशेशन सब्द है और इस विशेशन सब्द किसके पहले यह विशेश के यहां पे बाद में प्रयोग किया गया है यह विशेश सब्द है और यह विशेश सब्द है इसके बाद में हमने विशेशन सब्द का प्रयोग किया है इसलिए यहां पर विशेशन होगा तो इसके आधार पर विशेशन दो प्रकार के होते हैं एक शामान विशेशन और एक विदे विशेशन और यह हैं पूरा हमारा विशेशन का टॉपिक समापत होता यहां पर जो हमने सभी जितने भी प्रकार के भेद होते हैं उन भेदों के आधार पर भी और उनके प्रकार भी आपको समझाया एक नजर हम पूरा विशेशन पर डालते हैं और विशेशन जो है किसी वस्तू की विशेश्ता बताने वाले शाबदों को हम विशेशन कहते हैं विशेशन को दो भागों में हम बाढ़ सकते हैं एक अधार मूल रूप में और दूतरा है इस्तान के अधार पर विशेशन जो मूल रूप में विशेशन होते हैं वो गुण वाचक, संख्या वाचक, संख्या वाचक को भी दो भागों में हमने बाटा है एक निश्ची संक्यावाचक और अनिश्ची संक्यावाचक, तीज़रह है परिमाणवाचक और चौता है शारुनामेग इनके साभी के हमने वीडियो आप तक पहुंचाया है, अलग-अलग वीडियो बनाया, यदि आपने नहीं देखा तो पिछले वीडियो जाकर आप देखें ये सभी सरवनाम आपको मिल जाएंगे आज हमने बताया इस्थान के आधार पर विशेशन और इस्थान के आधार पर विशेशन दो प्रकार के होते हैं एक शामन और एक विदे विशेशन दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अधिक सदिक दोस्तों तक यह जानकारी पहँचाएं आज के लिए इतना ही मिलते हैं नए टॉपिक के साथ अगला टॉपिक हम पढ़ेंगे प्रविशेशन क्या होता है तो आज के लिए इतना ही नमस्कार